हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं अपना CUET एग्जाम का एक और टॉपिक जो कि है वैल्यूएशन ऑफ गुडविल। देखो ये एक ऐसा चैप्टर है ना जो आपको डायरेक्ट एग्जाम में मार्क्स दिला सकता है, क्योंकि इस चैप्टर से ना एक मार्क्स के जो क्वेश्चन बनते हैं ना वो तुरंत आ जाएंगे, साथ ही साथ डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा तो आपको मार्क्स स्कोरिंग के लिए आसान होगा। दूसरा, ये एक ऐसा चैप्टर है ना जो कि बाकी चैप्टर्स जैसे एडमिशन अभी पढ़ोगे आप, फिर जाके जब रिटायरमेंट पढ़ोगे तो उनके साथ ये चैप्टर कंबाइन होके भी आ सकता है। तो आप समझ सकते हो इस चैप्टर का इंपॉर्टेंस आपके एग्जाम के लिए कितना ज्यादा है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक और छोटी सी इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं। अगर आप CUET की कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हो जिसके अंदर लैंग्वेज है, डोमेन्स है, GENERAL TEST है, MOCKS है, Doubt solving पोर्टल है, तो हम आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन भी कराते हैं। स्क्रीन में आपको व्हाट्सएप नंबर दिख रहा है, आपको इसमें सिर्फ एक हेलो सेंड करना है, हम आपको demo videos सेंड कर देंगे। अगर आपको demo videos सेंड अच्छी लगती है तो आप हमारे कोर्स में एनरोल कर सकते हो। उसके बाद आप अपनी CUET की कंप्लीट प्रिपरेशन आज से ही स्टार्ट कर सकते हो। चलो अब स्टार्ट करते हैं क्लास। मैं आपको एक और बात बता देता हूं, आप एक पेन ले लो, कॉपी ले लो और सारे नोट्स को अच्छे से नोट डाउन करना, ताकि बाद में जब आप प्रिपेयर करो ना आपको रिवीजन हो जाए और ज्यादा दिक्कत नहीं हो। सबसे पहले समझते हैं भैया गुडविल होता क्या है। गुडविल मतलब होता है, साफ साफ अक्षर में अगर आप मेरे से पूछो तो गुडविल होता है नाम, कोई भी चीज का नाम। जैसे मान लो आप क्लास में आपको कोई असाइनमेंट दिया गया, आप असाइनमेंट टाइम पे जमा करते हो तो आपका एक नाम बनता है क्लास में। हमारा क्लास में क्या होता है, रेप्यूटेशन होता है। मैम सोचती है कि भाई ये जो बच्चा है इसका असाइनमेंट हमेशा टाइम पे आता है। तो वैसे ही जब आप कॉर्पोरेट वर्ल्ड में देखते हो ना तो कॉर्पोरेट वर्ल्ड में भी नाम का बहुत इंपॉर्टेंस है। आज जैसे मैं आपसे पूछूं कि भैया मेरे को बताओ, मेरे को जाके जूते खरीदने, मैं किसके जूते खरीदूं, आप बोलोगे भैया रिबॉक के खरीद लो, भैया नाइकी के खरीद लो। क्या और कोई ब्रांड नहीं है जो जूते बनाता है? भैया ऑब्वियसली है, बहुत सारे ब्रांड जूते बनाते हैं, पर रिबॉक नाइकी क्यों आपने बोला? क्योंकि आज उनका मार्केट में एक गुडविल बन गया है भैया। गुडविल मतलब इज अ गुड नेम, और उसकी वजह से बिजनेस में कनेक्शंस बनते हैं, ठीक है। ये एक अट्रैक्टिव फोर्स है। अट्रैक्टिव फोर्स मतलब क्या होता है भैया? अट्रैक्टिव फोर्स है मतलब कस्टमर्स को अपने सामने खींच के लेके आता है। अब जैसे मान लो मैं आपसे पूछूं कि भैया मेरे को अपने घर के लिए कुछ सामान खरीदना है, भैया घर के लिए सामान खरीदना है, बिग बाजार चल जाओ, भैया स्पेंसर्स चल जाओ, भैया डीमार्ट चल जाओ, क्या घर के सामान छोटे मोटे किराने की दुकान में भी तो मिलते हैं, वहां पे भी तो जा सकता हूं। पर ये सब क्यों बताया आपने? क्योंकि भैया वहां पे हमें एक अच्छा सेटिस्फैक्शन मिला होगा। मान लो मैं बिग बाजार गया होगा, वहां पे मेरे को कोई अच्छा डिस्काउंट कूपन मिल गया होगा, या उनके जो एम्प्लॉयज है उन्होंने मेरे से हमेशा अच्छे से बात की होगी। तो क्या होता है, लोगों को लगता है कि हमारा एक प्लेजर है। देखो आप जो सामान बाहर खरीदने जाते हो ना, सामान खरीदने से ज्यादा आजकल इंपॉर्टेंस हो गया प्लेजर। कस्टमर को जो सेटिस्फैक्शन मिलता है ना उसे बोला जाता है goodwill. It is a thing which distinguishes an old stabilized business from a new business. एक बात बताओ, आज के टाइम पे कितने सारे नए बिजनेस मार्केट में आ रहे, कितने सारे जूते के ब्रांड्स आ गए, कितने सारे कपड़े के ब्रांड्स आ रहे, पर फिर भी एक जो पुराना स्टेबलाइज्ड ब्रांड्स है उनसे शॉपिंग करने में हमें अलग ही सेटिस्फैक्शन होता है। या एक ऐसा ब्रांड मान लो, जैसे मान लेते हैं रिबॉक का एग्जाम्पल लेते हैं, मान ले मैंने एक बार रिबॉक के जूते खरीद लिए, एक साल जूते चल गए, दो साल चल गए, तीसरी बार जब जूते खराब हो गए, मैं खरीदने जा रहा हूं तो मैं वापस रिबॉक में ही जाऊंगा। मैं बहुत रेयर चांस है कि कोई दूसरे ब्रांड का जूता खरीदूंगा। क्यों? क्योंकि जब पहली बार मैंने रिबॉक खरीदा मेरे को एक सेटिस्फैक्शन मिला, उस जूते ने मेरे को पहन के कंफर्ट दिया।
साथ ही साथ जब मैंने रिबॉक की दुकान में गया था जूते खरीदने, तब जो उसके कस्टमर एम्प्लॉयज थे उन्होंने मेरे से अच्छे से बात की, उन्होंने मेरे को अच्छे से डिस्काउंट कूपन्स के बारे में बताया, उन्होंने मेरे को एक प्लेजर फील कराया, एक बॉस वाला रेपुटेशन दिया, वो कस्टमर इज द किंग वाला लाइन है ना, उन्होंने वो मेरे पे अप्लाई किया। तो इसीलिए इन सभी के मदद से गुडविल बनती है, ठीक है। अब देखते हैं फीचर्स ऑफ गुडविल। भैया गुडविल का फीचर्स क्या है? ये एक इनटैंजिबल एसेट है। इनटैंजिबल एसेट है मतलब एक ऐसा एसेट है जिसे आप देख नहीं सकते पर उसे इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है बिजनेस में। It helps in earning more than the normal profit. एक नॉर्मल प्रॉफिट का लेवल होता है। नॉर्मल प्रॉफिट मतलब जैसे मान लो आज के टाइम पे नॉर्मल प्रॉफिट कोई भी इंडस्ट्री का, जैसे स्टॉक मार्केट में नॉर्मल प्रॉफिट क्या होता है भैया? स्टॉक मार्केट में नॉर्मल प्रॉफिट होता है दस परसेंट, कि भाई अगर मैं दस लाख रुपए डालूंगा तो दस परसेंट के हिसाब से मेरे को एक लाख रुपए का प्रॉफिट होगा, ठीक है। अब मान लो ऐसे ही होता है सीमेंट इंडस्ट्री। मान लेते हैं सीमेंट इंडस्ट्री में बीस परसेंट का नॉर्मल प्रॉफिट है कि भाई अगर आप बीस लाख रुपए भैया डालोगे, बीस परसेंट के हिसाब से आपको चार लाख रुपए का एनुअल प्रॉफिट होगा, सही बात है। तो अब जो बिजनेस का गुडविल होता है ना, उसका ये नॉर्मल प्रॉफिट का लेवल से हमेशा ज्यादा ही प्रॉफिट होगा। आप कभी भी कोई भी अच्छा स्टेबलाइज्ड बिजनेस निकाल के देख लो, टाटा की कोई भी कंपनी देख लो, टीसीएस का प्रॉफिट देख लो, जो नॉर्मल इंडस्ट्री लेवल का प्रॉफिट होता है ना टीसीएस का, उससे हमेशा टीसीएस का प्रॉफिट ज्यादा ही रहेगा। रिलायंस के प्रोडक्ट्स के प्रॉफिट देख लो, जियो का जो प्रॉफिट होता है, क्या वो पूरा इंडस्ट्री का वही प्रॉफिट है? नहीं भैया, इंडस्ट्री का जो प्रॉफिट है ना, उससे जियो का प्रॉफिट बहुत ज्यादा है। क्यों ज्यादा है? क्योंकि जियो का मार्केट में गुडविल है। अट्रैक्टिव फोर्स है, इसके बारे में हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि भैया ये एक अट्रैक्टिव फोर्स है जो पुराने कस्टमर्स को आपके पास बार बार खींच के लाएगा। Combined effect of various elements, ये सारे एलिमेंट्स का एक कंबाइंड इफेक्ट है, एक कंपाउंड है। गुडविल एक एलिमेंट नहीं है, यहाँ पे गुडविल एक कंपाउंड मिक्सचर के फॉर्म में आपके पास प्रेजेंट है, ठीक है। टाइप्स ऑफ गुडविल देखते हैं। भैया गुडविल का टाइप्स क्या होता है? देखो हमारे सिलेबस में अभी तक सिर्फ दो टाइप ऑफ गुडविल है। ऐसे रैट गुडविल्स भी होते हैं जो कि गुडविल का डीप डिस्कशन में आता है, पर अगर आपके सिलेबस से मैं बात करूं तो सिर्फ दो टाइप ऑफ गुडविल है, इनहेरेंट गुडविल और परचेज्ड गुडविल। नाम ही बता रहा है भैया गुडविल क्या है। इनहेरेंट मतलब आप लोग बताओ क्या होता है भैया। इनहेरेंट मतलब होता है वो गुडविल जो कि हमने खुद बनाया है, हमने खुद बैठ के उसका पालन पोषण करके उसको आज इतना बड़ा बना दिया है। जैसे internally generated goodwill which arises from the number of factors that a running business possesses due to which it is able to earn more profits in the future. भैया ये तो बुक डेफिनेशन हो गया, वर्ड्स में बता दो क्या हो रहा है बात। देखो इंटरनली जनरेटेड गुडविल मतलब होता है जैसे मान लो मैं हूं, मैं राम श्याम, हम लोग तीनों जन मिलके एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं। मान लेते हैं कपड़े का बिजनेस स्टार्ट करते हैं, होलसेल क्लोथ मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट किया, मैंने मशीन लाया, राम ने बैठ के उसका प्रोडक्शन देखा, श्याम क्या करता है मार्केटिंग देखता है, मैं क्या करता हूँ गुड्स का प्रोक्योरमेंट देखता हूँ, ठीक है। तो ऐसे करके हम लोग तीनों ने मेहनत की, तीन साल चार साल पांच साल ऐसे करके कंटिन्यूअसली जब मेहनत की तो आज के टाइम पे वो फर्म का वैल्यू जो हम लोग ने स्टार्ट की थी उसका वैल्यू बढ़ते गया बढ़ते गया बढ़ते गया और एक हाई पोजीशन पे पहुंच गया है। तो क्यों पहुंच गया? आज लोग विश्वास करते हैं कि भाई हमें कपड़ा खरीदना है तो हमें राम श्याम और विशाल के मार्केट से ही खरीदना है, हम और किसी के मार्केट से नहीं खरीदेंगे। हम राम श्याम विशाल के मार्केट से क्यों खरीदेंगे? क्यों? क्योंकि उन लोग तीनों ने मेहनत की, उन लोग तीनों ने इतना बढ़िया गुडविल बना दिया, ठीक है।
उसको बोलते हैं इनहेरेंट गुडविल, मतलब वो गुडविल जो कि आप खुद अपने मेहनत करके अपने फर्म के लिए बनाते हो, ठीक है। It is the value of the business in the excess of the fair value of its separable net assets. बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन गुडविल को डिस्टिंग्विश करने के लिए। देखो, मान लो मेरे पास राम श्याम वाले फर्म में सिर्फ 10 लाख रुपए के एसेट्स थे, ठीक है, उनके सामने 8 लाख रुपए की लायबिलिटीज थी। भैया लायबिलिटीज थी मतलब 8 लाख रुपए का मैंने लोन लेके रखा था दूसरे लोगों से, तो भाई मेरा बिजनेस का वैल्यू कितना होगा? मान लो मेरे पास कोई आता है कि भैया मैं आपका बिजनेस खरीदना चाहता हूँ, आपके पास 10 लाख के एसेट्स तो है पर सामने सामने 8 लाख की लायबिलिटी भी तो है, तो आपका बिजनेस का वैल्यू हो गया 2 लाख रुपए, कि अगर मैं आपको 2 लाख रुपए दे दूंगा तो आपका काम हो जाएगा, आपका बिजनेस मेरा हो जाएगा। पर एक्चुअली में ये सिस्टम नहीं होता है, ये एक इन आर्टिफिशियल सिचुएशन है। क्यों भैया? क्योंकि 2 लाख रुपए तो सिर्फ मेरा बिजनेस का एसेट का वैल्यू हो गया। क्या सिर्फ मेरा बिजनेस का एसेट का ही वैल्यू है? मैंने जो बिजनेस बनाया, मैंने जो राम ने मेहनत की, रात भर जाके प्रोडक्शन देखा, श्याम ने मार्केटिंग की, इधर उधर जाके सेल्समैन ढूंढे और बंदे ने मेहनत की, तो जो हम लोग ने मेहनत की क्या उसका कोई वैल्यू नहीं है? उसका भी वैल्यू है भैया। तो एक्चुअली में बिजनेस का वैल्यू 2 लाख नहीं 4 लाख होगा। और ये 2 लाख रुपए भैया एक्स्ट्रा क्यों होंगे? क्योंकि ये 2 लाख रुपए मेरे एक्स्ट्रा है क्या चीज के भैया? गुडविल के। और ये गुडविल क्यों बना? क्योंकि भैया हम लोग ने रात भर जाके प्रोडक्शन देखा, हम लोग ने मार्केटिंग देखी, हम लोग ने गुड्स अच्छा प्रोक्योर किया, हम लोग ने कस्टमर को सेटिस्फैक्शन दिया, ठीक है। परचेज्ड गुडविल, भैया परचेज्ड गुडविल मतलब वो गुडविल जो कि आप किसी से खरीद के आते हो। मतलब क्या है कि मान लो मैं, हम लोग तीनों ने मेहनत की, हम लोग तीनों ने फर्म बनाया, हम लोग तीनों का ये जो 2 लाख का गुडविल है आज आके कोई खरीद लेता है पूरा फर्म 4 लाख रुपए पे, तो उसके लिए ये जो 2 लाख रुपए का गुडविल होगा वो परचेज्ड गुडविल हो जाएगा, ना कि इनहेरेंट और सेल्फ जनरेटेड गुडविल। क्योंकि ये 2 लाख की गुडविल उसने नहीं बनाई भैया, ये 2 लाख की गुडविल बनाई राम श्याम ने, ये 2 लाख की गुडविल राम ने रात भर जाके मेहनत की, मार्केटिंग किया, तब बनी। तो एक दूसरा बंदा जो आके ये गुडविल डायरेक्टली खरीद लेता है उसे बोलते हैं परचेज्ड गुडविल। भैया थोड़ा रियल लाइफ एग्जांपल दे दो। अगर रियल लाइफ एग्जांपल की मैं बात करता हूं तो देखो रियल लाइफ एग्जांपल क्या होगा भैया। मान लो आप जारा पे गए, जारा जो आज इतना बड़ा क्लोथिंग ब्रांड हुआ है, मुकेश अंबानी जी को मन आ गया कि भाई मेरे को जारा खरीदनी है, उन्होंने गई जारा के सारे दुकान खरीद ली और जारा की गुडविल भी खरीद ली। आज उन्होंने फिर क्या किया, अपने सारे शॉप्स में जारा का बैनर्स लगा दिया, जारा की गुडविल का अच्छे से वो इस्तेमाल करेंगे ताकि उनका प्रॉफिट हो सके। तो मुकेश अंबानी जी के लिए जारा एक परचेज्ड गुडविल है। और वहीं पे अगर मुकेश अंबानी जी अपने ब्रांड जियो का बात करें तो वो उनके लिए इनहेरेंट और सेल्फ जनरेटेड गुडविल का पार्ट होगा। क्यों? क्योंकि भैया मुकेश अंबानी जी ने जियो खुद बनाई है, उन्होंने जियो कंपनी किसी से खरीदी नहीं है। पर अगर मैं जारा की बात करूं, अगर वो जाके जारा खरीद लेते हैं तो जारा उनके लिए हो जाएगा परचेज्ड गुडविल। यहां पे भी वही बात है कि जो एक्सेस अमाउंट पे किया जाता है किसी कंपनी को खरीदने के लिए, 10 लाख की एसेट्स थे, 8 लाख की लायबिलिटीज थी, कंपनी का नेट वैल्यू तो सिर्फ 2 लाख रुपए थे, पर उन्होंने खरीदने के लिए 2 लाख नहीं 4 लाख रुपए का इस्तेमाल किया। क्यों? क्योंकि जो ये 2 लाख रुपए एक्स्ट्रा है वो एक्स्ट्रा पैसे गुडविल के हैं, ठीक है।
अब देखते हैं गुडविल का वैल्यूएशन कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले समझो कि गुडविल का इस चैप्टर में आप लोगों को क्या होगा ना, अलग-अलग मेथड से वैल्यूएशन होगा। कुछ मेथड्स होते हैं एवरेज प्रॉफिट, जैसे मान लो, फिर होता है सुपर प्रॉफिट मेथड, फिर कैपिटलाइजेशन मेथड्स। तो ये जो मेथड्स होते हैं ना, अलग-अलग मेथड्स है। अगर आपका मन है एवरेज प्रॉफिट से करना है, एवरेज प्रॉफिट से करो, सुपर प्रॉफिट से सुपर प्रॉफिट से करो। तो ये जो मेथड्स है ना, इनका अलग ही अपने में इंपॉर्टेंस है। कंपनीज लॉज होती है, उन्होंने आज तक ये बात नहीं बताई कि कोई भी एक मेथड स्टैंडर्डाइज्ड है। तो हर फर्म अपने हिसाब से, अपने प्रैक्टिसेस के हिसाब से, अपने पॉलिसीज के हिसाब से गुडविल का वैल्यूएशन कर सकता है, ठीक है। तो ये मत सोचना कि एवरेज प्रॉफिट बहुत बढ़िया मेथड है या कैपिटलाइजेशन मेथड बहुत बेकार मेथड है, ऐसा कुछ नहीं है। सभी मेथड्स अपने लेवल में स्टैंडर्डाइज्ड मेथड्स हैं, ठीक है। अब एवरेज प्रॉफिट मेथड से कैसे गुडविल निकाल सकते हैं भैया? एवरेज प्रॉफिट मेथड नाम से ही बता रहा है भाई, एवरेज प्रॉफिट का इस्तेमाल करके जो पास्ट बिजनेस में प्रॉफिट्स हुए, of the numbers of the years are taken into account and any abnormal profits are subtracted and any abnormal losses are to be added back. देखो इस डेफिनेशन में ना दो पार्ट है। पहले तो नॉर्मल बिजनेस प्रॉफिट्स क्या होता है, जो पुराने सालों में जो प्रॉफिट्स हुआ है ना, उसका इस्तेमाल करके हम लोग बिजनेस का गुडविल का वैल्यू निकालते हैं, ठीक है। अब एक चीज यहाँ पे इंपॉर्टेंट टर्म क्या है जो आप लोग फोकस देना और जिससे सम बनने के भी चांस है, वो है एबनॉर्मल प्रॉफिट और एबनॉर्मल लॉस। भैया एबनॉर्मल प्रॉफिट और एबनॉर्मल लॉस क्या हुआ, मतलब समझा दो। देखो एबनॉर्मल प्रॉफिट होता है वो प्रॉफिट जो कि एक अन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इवेंट से आपको बिजनेस में हो गया। जैसे मान लो आपके पास एक एसेट्स पड़ी थी, मशीनरी पड़ा था, आपने 10 साल तक उस मशीनरी से प्रोडक्शन किया, अब उस मशीनरी की आपको दरकार नहीं लग रही, तो आप क्या करोगे, वो मशीनरी जाके बेच दोगे। तो ये जो आपने 10 साल बाद एक मशीनरी बेची, क्या आपका बिजनेस का काम मशीनरी बेचना है? नहीं भैया, मेरा बिजनेस का काम तो कपड़ा बनाना था, गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग था रामश्याम का, उसका मशीनरी बेचना थोड़ी था, पर उन्होंने मशीनरी बेच दी। क्यों? क्योंकि 10 साल बाद मशीनरी वियर एंड टीयर हो गया, मशीनरी का कोई काम नहीं रहा। तो उस मशीनरी बेच के जो उनको प्रॉफिट आया होगा वो एक एबनॉर्मल प्रॉफिट का पार्ट है। क्यों? क्योंकि देखो दो टाइप की प्रॉफिट होती है, एक होता है रेवेन्यू प्रॉफिट, एक होता है कैपिटल प्रॉफिट। रेवेन्यू प्रॉफिट मतलब वो प्रॉफिट जो आपके बिजनेस के कोर्स की वजह से हो रहा है, पर कैपिटल प्रॉफिट मतलब वो प्रॉफिट जो आपके बिजनेस के इवेंट्स की वजह से, कोई एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इवेंट की वजह से ऑकर हो रहा है, ठीक है। उसी तरह एबनॉर्मल लॉस हो गया कि मान लो आप बिजनेस चला रहे राम से, आप 4-5 साल बिजनेस चला, वो जो मशीनरी खराब हुई थी उन्होंने बेचा नहीं, गलती से क्या हुआ, मशीनरी में आग लग गई, मशीनरी में आग लगने की वजह से पूरा गोडाउन का सारा सामान जल गया। तो क्या ये एक बिजनेस की वजह से जला है? नहीं भैया, ये तो एक अनहैपनिंग इवेंट है, हर साल थोड़ी आग लगेगा, कभी ना कभी कोई एक साल लग गया, तो वो एक एबनॉर्मल लॉस है, आप उसको कंसीडर नहीं कर सकते अपने गुडविल निकालते समय। क्यों? क्योंकि भैया वो जो एक एबनॉर्मल लॉस है, हम लोग एज्यूम करते हैं कि इस साल आग लग गया भैया और आगे वाले साल नहीं लगेगा, हम लोग ध्यान रखेंगे।
तो उसको बोलते हैं एबनॉर्मल लॉस। तो फिर से सुन लो, एबनॉर्मल प्रॉफिट मतलब वो प्रॉफिट जो कि एक अनएक्स्ट्राऑर्डिनरी इवेंट की वजह से हो गया और हर साल नहीं होगा। एबनॉर्मल लॉस मतलब वो लॉस जो एक अनएक्स्ट्राऑर्डिनरी इवेंट की वजह से हो गया है और वो लॉस भी हमें हर साल नहीं होगा, तो उस लॉस को हम लोग एड बैक कर देते हैं ताकि हम लोग करेक्ट प्रॉफिट पे पहुंच सके। अब बात बताओ, आपका फायर हो गया, आग लग गया, उसकी वजह से क्या होगा, प्रॉफिट घट जाएगा, जो कि गलत होगा भैया गुडविल निकालने के लिए, क्योंकि हम लोग थोड़ी एज्यूम करें कि हर साल आग लगेगा। भैया कोई पर्टिकुलर साल आग लग गया, उसकी वजह से प्रॉफिट घट गया था, तो इसीलिए उसको एड बैक कर देते हैं ताकि हम लोग एक करेक्ट प्रॉफिट तक पहुंच सके। ठीक है, तो इसके लिए गुडविल का फॉर्मूला होता है average profit into number of years of purchase. अब भैया number of years of purchase क्या होता है? It means the years for which the firm is likely to earn the same amount of profit because of its past efforts after the change of ownership. मतलब एक फर्म जो कि एक same amount of profit continuously कितने सालों तक अर्न करेगा। जैसे मैंने गुडविल का वैल्यू निकाला, मेरा गुडविल का वैल्यू आया पचास हजार रुपए। मतलब मान लो कि भाई मेरा जो एवरेज प्रॉफिट था उस पचास हजार में जब एवरेज प्रॉफिट कर रहे थे तब मैंने पांच साल का दस हजार बारह हजार ऐसे करके लिया था। तो मैं मैंने उम्मीद की थी कि भाई मैं जो दस हजार का प्रॉफिट ले रहा हूँ मैं आने वाले दो साल तक कमाऊंगा, फिर मैं बारह हजार के प्रॉफिट कमाऊंगा। तो ये जो होता है इसे बोला जाता है number of years of purchase. मतलब आप कितने साल उम्मीद करते हो कि आप सेम अमाउंट ऑफ प्रॉफिट कमाओगे। अब जो दूसरा मेथड आता है गुडविल वैल्यूएशन का, उसे बोलते हैं Weighted Average प्रॉफिट मेथड। हम लोग ने पहला मेथड देखा एवरेज प्रॉफिट मेथड, अब क्या है Weighted Average प्रॉफिट। मतलब मतलब भैया आप अब एक वेट असाइन करते रहो, नॉर्मल प्रॉफिट निकालो और नॉर्मल लॉस निकालो हर एक साल का आफ्टर एडजस्टिंग एनी एबनॉर्मलिटीज। भैया एबनॉर्मलिटीज मतलब वही एबनॉर्मल प्रॉफिट वाला बात। भैया कोई एक एबनॉर्मल प्रॉफिट हो गया एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी इवेंट की वजह से, वो हर साल तो होगा नहीं, तो उसे क्या करेंगे, हटा देंगे। एबनॉर्मल लॉस हो गया भैया जिसकी वजह से हमारा इस साल का प्रॉफिट बहुत ज्यादा घट गया, पर हम लोग को हर साल ये एबनॉर्मल लॉस होगा नहीं, जिसकी वजह से हर साल का आपका प्रॉफिट घटेगा नहीं ना, इसीलिए आपको ये एबनॉर्मल लॉस एड बैक करना पड़ेगा। फिर क्या करोगे, वेटेड प्रॉफिट निकालो by multiplying the normal profit by the assigned weight. जो भी वेट दिया रहेगा क्वेश्चन में उसको आपको नॉर्मल प्रॉफिट से मल्टीप्लाई करना होगा। टोटल निकालना पड़ेगा वेट्स और वेटेड प्रॉफिट का, तो Weighted Average प्रॉफिट आएगा total of weighted profit divided by total of weights. तो गुडविल का वैल्यू क्या हो जाएगा, weighted average profit into number of years of purchase. Number of years of purchase मतलब अभी अभी बताया, याद करो, number of years of purchase मतलब भैया वो कितने सालों तक आप सेम अमाउंट ऑफ प्रॉफिट कमाते रहोगे। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं एक प्रैक्टिस क्वेश्चन। देखो, goodwill of the firm is to be valued at two years of purchase of the five years of average profit. भैया five years of average profit मतलब पांच सालों का आपको एवरेज प्रॉफिट दिया हुआ है, आपको गुडविल वैल्यू करना है दो साल के लिए। मतलब दो साल के लिए मतलब भैया आने वाले दो सालों तक ही मेरे को उम्मीद है मैं इसका प्रॉफिट अर्न करूंगा। मतलब अगर आपको दस हजार का प्रॉफिट दिया होगा तो मेरे को उम्मीद है कि भैया मैं दस हजार तक का ही प्रॉफिट दो साल तक अर्न कर पाऊंगा, उसके बाद बढ़ जाएगा घट जाएगा अपने को फर्क नहीं पड़ता। पर अपने को गुडविल में ये चीज ध्यान रखना है कि कितने सालों तक आप वैल्यू कर रहे हो और उसका मतलब क्या होता है। जैसे देखो दो हज़ार सत्रह के लिए दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, एटीन के लिए ब्रैकेट फिगर टेन थाउजेंड मतलब दस हजार का लॉस दिया हुआ है, नाइनटीन के लिए एटीन थाउजेंड प्रॉफिट, ट्वेंटी के लिए फिर से लॉस और ट्वेंटी वन के लिए एटीन थाउजेंड का प्रॉफिट। अब एवरेज प्रॉफिट कैसे निकालते हैं, याद करो बचपन में एवरेज कैसे निकालते थे भैया, Number sum of observation divided by total number of observation. तो sum of observation 25,000 minus 10,000 plus 18,000 minus 16 plus 18 और divided by number of observation. Number कितना होगा? 5। भैया 5 कैसे पता चला? 1 2 3 4 एंड 5। 5 साल का आपको प्रॉफिट दिया हुआ है। ऐड करने के लिए 35,000 डिवाइडेड बाय 5 जो कि हो जाता है 7,000। अब अभी अभी भैया आपने गुडविल का फॉर्मूला हमें बताया था, नंबर एवरेज प्रॉफिट को मल्टीप्लाई करो number of years of purchase से। तो अगर मैं एवरेज प्रॉफिट जो कि मेरा 7,000 है उसे मैं मल्टीप्लाई करता हूँ number of years of purchase जो कि 2 है, तो मेरा गुडविल का वैल्यू आता है 14,000। तो ठीक है, तो इसीलिए आपका गुडविल का वैल्यू हो गया 14,000। मतलब मेरे को उम्मीद है कि ये जो 7,000 का मैं प्रॉफिट है आने वाले 2 सालों तक ही कमाऊंगा। सो आई होप आपको आज जो भी समझाया वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। दोनों टॉपिक Weighted Average Profit और साथ ही साथ सिंपल प्रॉफिट, दोनों बहुत ही अच्छे टॉपिक्स हैं, दोनों में बहुत अच्छे चांसेस है सम बनने के। और साथ ही साथ इनके फॉर्मूलाज को ना एक बार अच्छे से रिवाइज करना, याद रखना कि भाई एबनॉर्मल प्रॉफिट को हम लोग सब्ट्रैक्ट करते हैं, एबनॉर्मल लॉस को ऐड करते हैं, क्यों करते हैं, इसका अच्छे से सिंपल लॉजिक भी मैंने आप लोगों को वीडियो में बता दिया ताकि कोई तरीके से कंफ्यूजन आपके माइंड में रहे नहीं। एक और इन्फॉर्मेशन सुन लो, अगर आप CUET की कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हो तो हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन में दिख रहा है, व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। आपको उसमें सिर्फ एक हेलो सेंड करना है, हम लोग आपको वीडियो एक्सेस देते हैं, टॉपिक वाइज टेस्ट देते हैं, मॉक टेस्ट होता है, Doubt solving पोर्टल होता है और एक स्टडी प्लानर मिलता है जिससे आप एक स्ट्रक्चरल तरीके से CUET की प्रिपरेशन कर सकते हो। ठीक है, तो भाई आपको व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपको सिर्फ एक हेलो सेंड करना है। तो वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।